दोस्तों, मेरे वीडियो के अपडेट सबसे पहले पाने के लिए सब्सक्राइब करें Yogendra Sahu Online Classes को और पास के बेल आइकन पर क्लिक करें।
2021 को छत्तीसगढ़ बजट गढ़बो नवा छत्तीसगढ़ की अवधारणा को लेकर यह बजट प्रस्तुत किया गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अफ्रीका महाद्वीप द्वीप की सबसे ऊंची चोटी माउंट किलिमंजारो को फतह करने वाली अमिता श्रीवास किस जिले की रहने वाली हैं? तो यह रहने वाली है जांजगीर चांपा की। माउंट किलिमंजारो को फतह करने वाली अमिता श्रीवास जांजगीर चांपा की रहने वाली है। अमिता श्रीवास जिले की आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं, जिन्होंने किलिमंजारो की चोटी को फतह कर गढ़बो नवा छत्तीसगढ़ का संदेश दिया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, चलिए देखते हैं। छत्तीसगढ़ सरकार की किस योजना को स्कॉच अवार्ड प्रदान किया गया? यह प्रदान किया गया गोदन न्याय योजना को। छत्तीसगढ़ की योजना गोदन न्याय योजना को स्कॉच गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया। गोदन न्याय योजना 20 जुलाई 2020 को शुरू किया गया। गोदन न्याय योजना के माध्यम से पर्यावरण संरक्षण एवं सतत विकास में उत्कृष्ट योगदान के लिए यह अवार्ड दिया गया। यह स्टार्ट किया गया 20 जुलाई 2020 को। कमेंट सेक्शन पे आंसर दीजिए कि बजट 2021-22 में गोदन न्याय योजना के लिए कितनी राशि का प्रावधान किया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ योजना किस विभाग द्वारा प्रारंभ किया गया? मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ योजना किस विभाग द्वारा प्रारंभ किया गया? तो यह प्रारंभ किया गया छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग। छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग द्वारा घरेलू हिंसा से पीड़ित महिलाओं को न्याय के लिए जागरूक करने हेतु इस योजना का प्रारंभ किया गया। छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग द्वारा प्रारंभ किया गया योजना मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ योजना। कमेंट सेक्शन पे आंसर दीजिए कि वर्तमान में छत्तीसगढ़ राज्य की महिला आयोग की अध्यक्ष कौन कौन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एशिया का दूसरा बड़ा मानव निर्मित जंगल सफारी कहाँ बनाया जाएगा? एशिया का दूसरा बड़ा मानव निर्मित जंगल सफारी कहाँ बनाया जाएगा? तो यह बनाया जाएगा कबीरधाम में। कबीरधाम में एशिया का सब दूसरा सबसे बड़ा मानव निर्मित जंगल सफारी बनाया जाएगा। एशिया का पहला सबसे बड़ा मानव निर्मित जंगल सफारी है नया रायपुर में। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ग्रामोद्योग को बढ़ावा देने के लिए छत्तीसगढ़ शासन द्वारा कितने नए बोर्ड बनाए जाने का निर्णय लिया गया है? तो चार नए बोर्ड बनाए जाने का निर्णय लिया गया है।
तो वह कौन कौन से बोर्ड देख लेते हैं। फर्स्ट बोर्ड है तेलघानी विकास बोर्ड, चर्मकार विकास बोर्ड, रजक विकास बोर्ड और लोहकार विकास बोर्ड। फिर से ध्यान सुन लीजिए, तेलघानी विकास बोर्ड, चर्मकार विकास बोर्ड, रजक विकास बोर्ड और लोहकार विकास बोर्ड। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। छत्तीसगढ़ का दसवां शासकीय मेडिकल कॉलेज की स्थापना कहाँ की जाएगी? छत्तीसगढ़ का दसवां मेडिकल कॉलेज की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो यह की जाएगी जांजगीर में। जांजगीर में छत्तीसगढ़ का दसवां शासकीय मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जाएगी। इससे पहले भी कोरबा, कांकेर, महासमुंद में मेडिकल कॉलेज खोला जाना प्रस्तावित है। आगे देखते हैं, राज्य की पांच बिजली कंपनियों का पुनर्गठन कर कितनी कंपनियां बनाई जाएगी? राज्य की पांच बिजली कंपनियों का पुनर्गठन कर कितनी कंपनियां बनाई जाएगी? तो यह बनाई जाएगी तीन कंपनियां। होल्डिंग और ट्रेडिंग को दूसरे कंपनी में विलय कर दिया गया है। अब प्रदेश में एक अप्रैल से तीन पावर कंपनियां कार्य करेंगी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। छत्तीसगढ़ बजट 2021-22 में पढ़ना लिखना अभियान के तहत कितने निरक्षरों को साक्षर बनाने का लक्ष्य रखा गया है? छत्तीसगढ़ बजट 2021-22 में पढ़ना लिखना अभियान के तहत कितने निरक्षरों को साक्षर बनाने का लक्ष्य रखा गया है? तो यह लक्ष्य रखा गया है 2.5 लाख, ढाई लाख लोगों को, निरक्षरों को साक्षर बनाने का लक्ष्य रखा गया है। इस योजना के तहत पढ़ना लिखना अभियान के तहत 15 वर्ष से अधिक उम्र के ढाई लाख निरक्षरों को साक्षर किए जाने का लक्ष्य रखा गया है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। छत्तीसगढ़ राज्य सूचना आयुक्त में कितने नए सदस्यों की नियुक्ति की गई? छत्तीसगढ़ राज्य सूचना आयोग में कितने नए सदस्यों की नियुक्ति की गई? तो यह नियुक्ति की गई दो नए सदस्यों की थी। उनके नाम है धनवेंद्र जायसवाल और मनोज त्रिवेदी। धनवेंद्र जायसवाल और मनोज त्रिवेदी की नियुक्ति की गई छत्तीसगढ़ राज्य सूचना आयोग में। तो कमेंट सेक्शन पे आंसर दीजिए, वर्तमान में छत्तीसगढ़ राज्य सूचना आयुक्त कौन है? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। केंद्रीय आवास शहरी मंत्रालय द्वारा नगरपालिका कार्य प्रदर्शन सूचकांक 2021 जारी किया गया, जिसमें छत्तीसगढ़ के कितने शहरों को शामिल किया गया? तो यह किया गया दो शहरों को। छत्तीसगढ़ के दो शहरों को केंद्रीय आवास शहरी मंत्रालय द्वारा नगरपालिका कार्य प्रदर्शन सूचकांक में दो शहरों को शामिल किया गया। वे दो शहर हैं रायपुर और बिलासपुर। रायपुर जिले को रायपुर जिले को सातवां स्थान प्राप्त हुआ। दस लाख से अधिक आबादी में रायपुर जिले को सातवां स्थान प्राप्त हुआ और बिलासपुर जिले को दस लाख से कम आबादी में सातवां स्थान प्राप्त हुआ। याद रखें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रसिद्ध सोना कुकनार मेले का आयोजन कहाँ किया जाएगा? प्रसिद्ध सोना कुकनार मेले का आयोजन कहाँ किया जाएगा? इस मेले का आयोजन किया जाएगा सुकमा में। सुकमा में प्रसिद्ध सोना कुकनार मेले का आयोजन किया जाएगा। इस मेले का आयोजन प्रत्येक बारह वर्ष में किया जाता है। सोना कुकनार मेला सुकमा, ध्यान रखिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। छत्तीसगढ़ में कुल कितने अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक नवीन कार्यालय स्थापित किया जाएगा? छत्तीसगढ़ में कितने नए पुलिस अधीक्षक कार्यालय स्थापित किया जाएगा? तो यह स्थापित किया जाएगा पाँच पाँच पुलिस अधीक्षक नवीन कार्यालय की स्थापना की जाएगी। शहरी जनसंख्या कम करने एवं नक्सल ऑपरेशन को शक्ति प्रदान करने हेतु मानपुर जिला, रा, राजनांदगांव, बीजापुर एवं भानुप्रतापपुर में पुलिस अधीक्षक नवीन कार्यालय की स्थापना की जाएगी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। छत्तीसगढ़ शासन की किस योजना को छत्तीसगढ़ लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2011 में शामिल किया गया? छत्तीसगढ़ शासन की किस योजना को छत्तीसगढ़ लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2011 में शामिल किया गया? यह शामिल किया गया मुख्यमंत्री पेंशन योजना। मुख्यमंत्री पेंशन योजना को छत्तीसगढ़ शासन की योजना छत्तीसगढ़ लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2000 में शामिल किया गया। मुख्यमंत्री पेंशन योजना की शुरुआत सन 2018 में की गई। मुख्यमंत्री पेंशन योजना की शुरुआत सन 2018 में की गई, ध्यान रखिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आकांक्षी जिलों की डेल्टा रैंकिंग में शिक्षा के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने वाले टॉप फाइव जिलों में छत्तीसगढ़ के कितने जिले शामिल हैं? एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिए। आकांक्षी जिलों की डेल्टा रैंकिंग में शिक्षा के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने वाले टॉप फाइव जिले में छत्तीसगढ़ के कितने जिले शामिल हैं? तो यह शामिल हैं छत्तीसगढ़ के दो जिले, एक है दंतेवाड़ा और दूसरा बस्तर। छत्तीसगढ़ के दो जिले डेल्टा रैंकिंग में शिक्षा के उल्लेखनीय कार्य करने में टॉप फाइव जिलों में शामिल हैं। तो देखिए, दंतेवाड़ा को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है और बस्तर को चौथा स्थान प्राप्त हुआ है। इसके साथ ही हमें यह भी याद रखना है कि प्रथम स्थान किसे प्राप्त हुआ है, द्वितीय स्थान किसे प्राप्त हुआ है। तो प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है मेघालय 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 के जिला रेभोई को। मेघालय में जो जगह है रेभोई, उसको प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। द्वितीय स्थान प्राप्त हुआ है नंदुरबार को। द्वितीय स्थान प्राप्त हुआ है नंदुरबार को, जो कि कहाँ है? महाराष्ट्र में। नंदुरबार महाराष्ट्र में। रेभोई जिसे प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है वो है मेघालय में। तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है दंतेवाड़ा को और चौथा स्थान प्राप्त हुआ है बस्तर को। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
इसरो की चयन परीक्षा में देश भर में प्रथम स्थान प्राप्त करने वाली सृष्टि बाफना किस जिले से संबंधित है? इसरो की चयन परीक्षा में देश भर में प्रथम स्थान प्राप्त करने वाली सृष्टि बाफना किस जिले से संबंधित है? यह संबंधित है दुर्ग जिले से। सृष्टि बाफना संबंधित है दुर्ग जिले से, याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बजट 2021-22 में राज्य में कितनी नई आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल खोले जाने का निर्णय लिया गया है? बजट 2021-20 में राज्य में कितनी नई आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल खोले जाने का निर्णय लिया गया है? तो यह यह निर्णय लिया गया है 119, कुल 119 आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल खोले जाने का निर्णय लिया गया है छत्तीसगढ़ शासन द्वारा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। माउंटेन गर्ल के नाम से प्रसिद्ध माउंटेन गर्ल के नाम से प्रसिद्ध नैना सिंह धाकड़ किस जिले से संबंधित है? माउंटेन गर्ल के नाम से प्रसिद्ध नैना सिंह धाकड़ संबंधित है बस्तर जिले से, याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कितने नए स्थानीय अवकाश की घोषणा की गई है? छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कित, कितने अवसरों पर स्थानीय अवकाश की घोषणा की गई है? यह घोषणा की गई है तीन अवसरों पर, ध्यान रखिए, गणेश चतुर्थी, महानवमी और भाई दूज में। गणेश चतुर्थी, महानवमी और भाई दूज में छत्तीसगढ़ शासन द्वारा स्थानीय अवकाश की घोषणा की गई है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अंतर्राष्ट्रीय जूनियर टेनिस टूर्नामेंट का आयोजन कहाँ किया जाएगा? अंतर्राष्ट्रीय जूनियर टेनिस टूर्नामेंट का आयोजन किया जाएगा भिलाई में। भिलाई में अंतर्राष्ट्रीय जूनियर टेनिस टूर्नामेंट का आयोजन किया जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। राज्य का पहला शासकीय बोर्डिंग स्कूल कहाँ खोला जाएगा? राज्य का पहला शासकीय बोर्डिंग स्कूल खोला जाएगा अटल नगर में। राज्य का पहला शासकीय बोर्डिंग स्कूल खोला जाएगा अटल नगर में। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। वायु प्रदूषण को कम करने तथा शहर को स्मोकलेस बनाने किस जिले में सिगड़ी दान अभियान प्रारंभ किया गया? वायु प्रदूषण को कम करने और शहर में शहर को स्मोकलेस बनाने किस जिले में सिगड़ी दान अभियान प्रारंभ किया गया? यह प्रारंभ किया गया कोरबा नगर निगम में। कोरबा नगर निगम में सिगड़ी दान अभियान प्रारंभ किया गया वायु प्रदूषण को कम करने के लिए। सिगड़ी दान अभियान प्रारंभ किया गया कोरबा नगर निगम में, याद रखिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मनरेगा रोजगार देने में छत्तीसगढ़ किस स्थान पे है? मनरेगा रोजगार देने पे छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ का स्थान है प्रथम। छत्तीसगढ़ प्रथम स्थान पर है मनरेगा रोजगार देने में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। प्रदेश का पहला वर्चुअल कोर्ट कहाँ प्रारंभ किया गया? प्रदेश का पहला वर्चुअल कोर्ट रायपुर में प्रारंभ किया गया। प्रदेश का पहला वर्चुअल कोर्ट प्रारंभ किया गया रायपुर में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। छत्तीसगढ़ के किस छात्र ने चार्टर्ड अकाउंटेंट परीक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया? छत्तीसगढ़ के किस छात्र ने चार्टर्ड अकाउंटेंट परीक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया? यह प्राप्त किया भ्रमर जैन। भ्रमर जैन जो कि रायपुर के निवासी हैं, उन्होंने चार्टर्ड अकाउंटेंट परीक्षा में पूरे देश भर में प्रथम स्थान प्राप्त किया। याद रखिए भ्रमर जैन जो कि रायपुर के निवासी हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भारत के कुल लघु वनोपज का कितना प्रतिशत छत्तीसगढ़ में उत्पादित होता है? भारत के कुल लघु वनोपज का कितना प्रतिशत छत्तीसगढ़ में उत्पादित होता है? तो यह उत्पादित होता है पचहत्तर प्रतिशत। पचहत्तर प्रतिशत लघु वनोपज भारत का के कुल लघु वनोपज का पचहत्तर प्रतिशत छत्तीसगढ़ में उत्पादन होता है। वर्तमान में राज्य में कुल बावन प्रकार के लघु वनोपज का समर्थन मूल्य पर संग्रहण किया जा रहा है। लघु वनोपज का समर्थन मूल्य पर संग्रहण 2014-15 से प्रारंभ किया गया। लघु वनोपज का समर्थन मूल्य पर संग्रहण दो सन 2014-15 से प्रारंभ किया गया। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ऑनलाइन लोक सेवा उपलब्ध कराने में कौन सा जिला प्रथम स्थान पर रहा? ऑनलाइन लोक सेवा उपलब्ध कराने पर कौन सा जिला प्रथम स्थान पर रहा? तो इसका आंसर है बिलासपुर जिला। ऑनलाइन लोक सेवा उपलब्ध कराने में बिलासपुर जिला प्रथम स्थान पर रहा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। छत्तीसगढ़ स्थित बायोटेक छत्तीसगढ़ स्थित बायोटेक इंक्यूबेशन सेंटर का नाम किनके नाम पर रखे जाने का निर्णय लिया गया? छत्तीसगढ़ स्थित बायोटेक इंक्यूबेशन सेंटर का नाम किनके नाम पर रखे जाने का निर्णय लिया गया? तो यह निर्णय लिया गया सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस के नाम पर छत्तीसगढ़ में स्थित बायोटेक इंक्यूबेशन सेंटर का नाम रखे जाने का निर्णय लिया गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा देश भर में नवाचार करने वाले अटल टिंकरिंग लैब, देश भर में नवाचार करने वाले अटल टिंकरिंग लैब स्कूलों में से कौन सा स्कूल देश भर में प्रथम स्थान प्राप्त किया? तो यह प्राप्त किया government higher secondary school Bilaspur. Government higher secondary school Bilaspur द्वारा केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत देश भर में नवाचार करने वाले अटल टिंकरिंग लैब स्कूलों में से में प्रथम स्थान प्राप्त किया government higher secondary school Bilaspur. एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
बयालीसवीं सीनियर नेशनल सॉफ्टबॉल चैंपियनशिप के पुरुष वर्ग में छत्तीसगढ़ किस राज्य को हराकर लगातार सातवीं बार नेशनल चैंपियन बना? बयालीसवीं सीनियर नेशनल सॉफ्टबॉल चैंपियनशिप के पुरुष वर्ग में छत्तीसगढ़ किस राज्य को हराकर लगातार सातवीं बार नेशनल चैंपियन बना? तो यह बना महाराष्ट्र को हराकर। महाराष्ट्र को हराकर छत्तीसगढ़ लगातार सातवीं बार नेशनल चैंपियन बना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। संजीव बख्शी की उपन्यास भूलन कांदा पर आधारित किस फिल्म को sixty seven Filmfare award two thousand twenty one two thousand twenty one से बेस्ट बेस्ट क्षेत्रीय फिल्म का अवार्ड मिला है? तो यह अवार्ड मिला है भूलन दी मेज। संजीव बख्शी की उपन्यास भूलन कांदा पर आधारित आधारित फिल्म भूलन दी मेज को बेस्ट क्षेत्रीय फिल्म का अवार्ड प्राप्त हुआ है। यह एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे याद रखिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मुख्यमंत्री द्वारा जारी स्वच्छता एंथम। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी द्वारा जारी स्वच्छता एंथम, स्वच्छ बने हैं छत्तीसगढ़ हे छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया, स्वच्छ बने हैं छत्तीसगढ़ हे छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया के गीतकार कौन है? तो इसका आंसर है शंकर महादेवन। शंकर महादेवन है गीतकार स्वच्छता एंथम के। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। छत्तीसगढ़ सांस्कृतिक परिक्षेत्र का निर्माण कहाँ किया जाएगा? छत्तीसगढ़ सांस्कृतिक परिक्षेत्र का निर्माण कहाँ किया जाएगा? तो यह किया जाएगा नवा रायपुर में। नवा रायपुर में छत्तीसगढ़ सांस्कृतिक परिक्षेत्र का निर्माण किया जाएगा। नवा रायपुर के पुरखौती मुक्तांगन में छत्तीसगढ़ सांस्कृतिक परिक्षेत्र का निर्माण किया जाएगा। इस परिक्षेत्र के माध्यम से प्रदेश के हजारों वर्षों से विकसित गौरवशाली सांस्कृतिक प्रतिमानों की विद्यमानता को सुनिश्चित करने के प्रयास किए जाएंगे। ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। छत्तीसगढ़ सांस्कृतिक परिक्षेत्र का निर्माण किया जाएगा नवा रायपुर में। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम अप्रैल और मई मंथ के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.